ओके गाइस, सो अब चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की तरफ, ठीक है। तो हम फटाक से बना लेते हैं क्योंकि हमको अभी रिस्पॉन्सिव बनाना है, responsive navigation bar बनाना है। तो अब मैं करता हूँ चैप्टर नंबर 34 और इसको देखता हूँ सेम, अ, Top navigation bar, और लेकिन इस बार यहाँ पे लिख देता हूँ रेस्पॉन्सिव, ठीक है। थोड़ा सा बड़ा बन गया HTML file, but आपको समझने के लिए अच्छी चीज़ है। ये मैं बॉयलर प्लेट ले आता हूँ, यहाँ पे फिर से डॉक्यूमेंट में चेंज कर लेता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ top navigation bar, sorry menu bar कर देते हैं, मेनू बार रेस्पॉन्सिव, ठीक है। अब मैं नीचे ले आता हूँ। अब फटाफट से इसकी कोडिंग करते हैं। देखो अब जैसे मैं कोडिंग कर रहा हूँ ना, तो आपको ये कल्पना करनी पड़ेगी कि आप क्या बनाना चाह रहे हो। पहले अपने दिमाग पे सेट कर लो कि आपको स्ट्रक्चर कैसा चाहिए, उसके हिसाब से फिर आप CSS करते जाना। तो अब जो हम करेंगे ना, वो क्लास भी साथ-साथ में लिखते जाएंगे, मतलब जैसे मैं कोडिंग करता हूँ मैं वैसे करने वाला हूँ, ठीक है। थोड़ा सा हो सकता है आप लोगों को टफ पड़े, लेकिन आप लोग समझ जाओगे, ठीक। पहले मैं ले आता हूँ डी आई वी, और डी आई वी के अंदर मैं क्या करता हूँ, दो काम करता हूँ। पहले मैं एक लिंक ले लेता हूँ और इस लिंक को मैं पहले तो हैश कर देता हूँ, मुझे इसमें कुछ नहीं देना, लेकिन मैं यहाँ पे होम दे देता हूँ, ठीक है। और मुझे डी आई वी पे करना है ना काम, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक क्लास दे देता हूँ और क्लास का नाम दे देता हूँ टॉप नर्व, जो मैंने पिछले बार भी दिया हुआ था। और इसको मैं एक JavaScrip के लिए एक आईडी दे देता हूँ और आईडी में दे देता हूँ माय टॉप नर्व, ऐसे कर देता हूँ, ठीक है। अ, और ये पहला वाला हमारा क्लास जो है ये एक्टिव रहता है, है ना। तो हम इसको क्लास बना लेते हैं और क्लास को एक्टिव कर देते हैं, ठीक, ताकि हम इस पे अपनी कोडिंग कर पाएँ। I think अब आप समझ गए होंगे कि हम लोग क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो अब फिर से मैं यहाँ एक लिंक दे देता हूँ। अब इस पर तो ज़्यादा कुछ करना नहीं है, इस पर हैश वैल्यू देता हूँ और यहाँ पे कर देता हूँ न्यूज़, ठीक है। अब मैं फिर से एक लिंक दे देता हूँ, यहाँ पे फिर मैं हैश वैल्यू दे देता हूँ और यहाँ पे कर देता हूँ, अम, कॉन्टैक्ट, ठीक है। और एक हैश वैल्यू दे देते हैं, फिर से अपना लिंक देते हैं और लिंक वैल्यू दे के हैश वैल्यू देते हैं, यहाँ पे कर देते हैं कॉन्टैक्ट और यहाँ पे कर देते हैं अबाउट। मैं भूल गया था एक्चुअल में, तो मुझको अभी याद आया कि वैसा करना चाहिए, तो वैसे ही कर देते हैं, ठीक है।
अब ना एक काम करते हैं, देखो रिस्पॉन्सिव बनाने के लिए मैंने बताया था ना कि साइड साइड पे देखना आप रिस्पॉन्सिव में ना यहाँ पे ना एक बार आ जाता है यहाँ पे, जैसे कि ये पेज जब छोटा होता है ना ऐसे, तो देखना यहाँ पे एक तीन तीन बार रहते हैं ना ऐसे छोटे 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 तीन तीन, उसको हम बार कहते हैं, ठीक है। तो उस बार पे भी कैसे कोडिंग करेंगे वो देखते हैं। पहले मैं जाता हूँ इसके वो वाले पेज पे, हमारा 34 था ना ये, तो ये 34 नॉब navigation bar आ गया, ठीक है। अब हम यहाँ पे ना एक बार देंगे, अभी हम मोबाइल पे काम कर रहे हैं तो मैं इसको छोटा ही रहने देता हूँ, ऐसे ही रहने देता हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए कि हाँ ये क्या-क्या हो रहा है, ओके। तो मुझको वो बार चाहिए, तो मैं बार लाने के लिए क्या करूँगा, वो तीन डंडी तो मैं खींच नहीं सकता, तो एक काम करता हूँ उसका आइकन उठा लेता हूँ। आइकन कहाँ से उठाऊँगा, वही फॉन्ट ऑसम से उठा लेता हूँ। तो फॉन्ट ऑसम से उठाने के लिए सबसे पहले तो मुझे लिंक लेनी पड़ेगी, तो मैं यहाँ से जो मैंने सेव की थी CSS पे, आपको पिछले वीडियो पे दिखाया था, उस लिंक को मैं यहाँ से उठा के सबसे पहले लिंक कर लेता हूँ, ठीक है। लिंक CSS, और बस ये style CSS में मैं जाके पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे। अच्छा ये लिंक आई नहीं, मतलब मैंने कॉपी तो करी थी, ओके। ये उठाता हूँ यहाँ से कॉपी, और ये जाता हूँ यहाँ पे और ये style पे रखता हूँ और यहाँ से पेस्ट कर देता हूँ, और इसको कर देता हूँ वर्ड वेब ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखे। सेव, सब कुछ ठीक है, हाँ ओके। तो अब हम जाते हैं अपना आइकन उठाते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो मैं पहले तो अपना लिंक बना लेता हूँ यहाँ पे, और एच आर ई एफ में मैं सीधे सीधे उसको क्लास दे दूँगा, ठीक है। वैसे हमको इसको देने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी एच आर ई एफ को, लेकिन यहाँ पे मैं काम करता हूँ ना, यहाँ पे JavaScrip देता हूँ, क्योंकि मुझे फंक्शन को गेट करना है ना कैसे भी करके। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ JavaScrip एक बनाता हूँ और वॉइड ज़ीरो, ओके, इसको क्लोज कर देते हैं। और यहाँ पे ना मैं एक क्लास दे देता हूँ, आप समझ जाओगे मैं क्या कर रहा हूँ, ठीक है। एक क्लास दे देता हूँ और इस क्लास का नाम दे देता हूँ आइकन, ठीक है। मैं अभी इसी पे करूँगा पूरा, क्योंकि मुझे क्या है, वो जो आइकन है ना, वो आइकन जो बार बनेगा यहाँ साइड पे, उसको छोटा बड़ा भी करना है और उस पर मुझको लिंकिंग भी दिखानी है, मतलब मुझे क्लिक करके उस पर मेनू खोलना है, है ना, बहुत सारे काम करने हैं, और फिर उसकी डिज़ाइनिंग भी हमको करनी है। तो इसीलिए मैं एक क्लास बना रहा हूँ और उसको लिंक दे रहा हूँ JavaScrip की, और जो फंक्शन हम JavaScrip पे रन करेंगे ना, उसको यहाँ से गेट कर लेंगे, मतलब इस एच आर ई एफ से लिंक कर लेंगे, ठीक है। अब ये सब होने के बाद जब मैं इस पर कोई क्लिक करेगा, मतलब उस पर, तो क्या होगा, हम ऑन क्लिक यूज़ करते हैं। ऑन क्लिक, अब मैं एक फंक्शन बना लूँगा ऊपर में और उसको नाम दे दूँगा फंक माई फंक्शन, ठीक है। अभी मैं लिख देता हूँ यहाँ पे ताकि मैं उसको आगे यूज़ कर सकूँ, ताकि मुझे वापस यहाँ ना आना पड़े। अब मुझे यहाँ पे क्या देना है, लिंक देनी है, मतलब जो मेरा आइकन है वो देना है। तो मैं क्या करूँगा, वापस जाऊँगा फॉन्ट ऑसम में, फॉन्ट ऑसम, ठीक है, ये गया मैं फॉन्ट ऑसम पे, और यहाँ से मैं सिंपल फिर से आइकन पे जाता हूँ। आइकन पे जाके ये ऑल वर्जन करता हूँ और नीचे आ जाता हूँ, नीचे आ जाता हूँ, six point one, five point four, four point seven, ठीक है, 4.7 लेता हूँ। अब यहाँ पे ना मैं बार ढूंढता हूँ, देखो बार कहाँ पे, B B B B B B A R, bar tub address, इसमें ना एक बार्स आएगा, एफ ए बार्स, ठीक है, वेब एप्लीकेशन आइकन, ओके, इस पे आएगा। हम्म, ये देखो बार्स आया है ना, मैं बार्स को क्लिक करता हूँ, ये देखो ऐसा बना रहता है ना वो छोटा सा, तीन डंडी रहती है ऐसी, तो बस इसको यहाँ से उठा लेता हूँ, कॉपी, और अब जाता हूँ अपने कोड पे और यहाँ पर इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो ये कैसा बन के आ जाएगा अभी, ये देखो ये बन के आ गया ना छोटी सी डंडी, तो मतलब ये रहेगा तो ये नहीं रहेगा, ये रहेगा तो ये नहीं रहेगा, सिंपल सा है लॉजिक, ठीक है। जब बड़ा हो जाएगा एक सर्टन विड्थ के बाद से हम मीडिया फाइल दे देंगे उसको कंडीशन पे, तब ये ऐसा दिखेगा, और जब छोटा हो जाएगा तब ये आइकन हट जाएगा और हमारा ये वाला एरिया दिखेगा, इस पे मेनू ओपन हो जाएगा, ओके। तो उसके लिए हम थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशंस कर रहे हैं अभी, ये हो गया, ठीक है। और अब क्या करें, अब आते हैं हम सीधे अपनी स्टाइलिंग पे, ओके। तो हम स्टाइलिंग कहाँ पे करेंगे, यहाँ पे करते हैं स्टाइलिंग, इसके नीचे में थोड़ा सा अलग अलग से दिखेगा ये, ठीक है, स्टाइल। और सबसे पहले हम करते हैं अपनी बॉडी पे, जो हम एज इट इज़ करते हैं हमेशा, तो बॉडी पे हम क्या करते हैं, मार्जिन, ठीक है, मार्जिन ज़ीरो सबसे पहला काम, ताकि वो ऊपर चला जाए। वो देखो चला गया, ठीक है। अब मैं इसका फ़ॉन्ट थोड़ा चेंज कर देता हूँ, तो जो मेरी फ़ॉन्ट फैमिली है वो फ़ॉन्ट फैमिली ले लेता हूँ एरियल वाली, ये ठीक लगती है, थोड़ी सी सोबर ठीक लग रही है, है ना। अब मैं आ जाता हूँ नीचे, और अब मैं बॉडी हो गया, अब मैं डी आई वी पे आता हूँ, मेरी क्लास पे, फिर हम बाद में माई टॉप पे आएंगे। तो इस पे आने के लिए क्या करना है, डॉट टॉप नर्व, ठीक है। और इस पे मैं एक कंडीशन दे देता हूँ कि ये जो डी आई वी क्लास है इसका क्या-क्या करना चाहिए हमको। देखो एक तो बैकग्राउंड कलर हम चेंज कर सकते हैं, ओवरफ्लो हिडन कर सकते हैं, तो ओवरफ्लो को पहले अपन हिडन कर लेते हैं, ठीक। और जो इसका बैकग्राउंड कलर है वो बैकग्राउंड कलर को हम कर लेते हैं कुछ ग्रे टाइप का या ब्लैक टाइप का, सेम, ठीक है, ऐसे। तो देखो कैसा दिख रहा है, हाँ ओके। अब मैं एक काम करता हूँ, अब एक काम करते हैं, एक और कलर होता है hash three three three, I think वही होता है ये, ग्रे टाइप का, रुको दिख रहा है क्या? हाँ ये थोड़ा ठीक है, थोड़ा सा मिक्सअप कुछ इसको वाइट करूँगा ना जब मैं कलर लिंक का तो बहुत अच्छा दिखेगा ये, है ना। अब मैं आ जाता हूँ सीधे लिंक पे, किसकी लिंक पे? टॉप नर्व की। तो ये मैं टॉप नर्व दबाया, टॉप नर्व, और उसकी जो लिंक होती है उस पर मैं कंडीशन दे दिया। तो पहला काम तो मैं क्या किया, जो इसका कलर था वो मैं वाइट कर देता हूँ, ताकि पहले आप लोगों को आ, शांति मिल जाए। ये देखो <laughs> मस्त कलर हो गया अब, ठीक है। ब्लैक पे और अच्छा दिख रहा था बट ठीक है, इसको रहने देते हैं अभी। हमारा मेन मोटो कुछ और है। और इसको फ्लोट कर देते हैं लेफ़्ट पे सबसे पहले, ताकि ये अब भागे मत इधर उधर किसी पेज के स्क्रीन साइज़ के हिसाब से। और दूसरा इसका जो डिस्प्ले है ना उसको मैं कर देता हूँ ब्लॉक, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ करते बनेगा मुझको। और कलर तो मैं रहने देता हूँ एज इट इज़, कलर तो हो ही गया है ना। और जो इसका टेक्स्ट अलाइन है उसको हम कर देते हैं सेंटर, तो देखो ये मिडिल पे आ जाएगा, ओके, क्योंकि उसने विड्थ उतनी ले ली है। और अब इसकी पैडिंग पे थोड़ा सा काम कर लेते हैं। पैडिंग पे मैं ऊपर नीचे कर देता हूँ फोर्टीन पी एक्स और यहाँ पे कर देता हूँ सिक्सटीन पी एक्स, ठीक है। अब ये मस्त दिखेगा, ये देखो, है ना, ठीक दिख रहा है। अब एक चीज़ और थोड़ी सी ख़राब लग रही है, वो है ये जो नीचे में अंडरलाइन आ रही है। तो अब इस अंडरलाइन को हम टाटा कर देते हैं, तो उसके लिए हमको टेक्स्ट डेकोरेशन की प्रॉपर्टी को नन करना पड़ेगा। ये मैंने नन कर दिया और ये देखो ये हट गया। ये बहुत सुंदर सा दिख रहा है ना। अब अब माउस का होवर थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। यहाँ पे क्लिक करूँ तो बैकग्राउंड कलर और फॉन्ट वगैरह सब चेंज हो जाना चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, जो मेरा डॉट टॉप नर्व में जो मेरा लिंक है, ठीक है, उसके ऊपर जब मैं माउस होवर करूँ, माउस होवर करूँ तो क्या होना चाहिए, एक तो उसका जो बैकग्राउंड कलर है वो बैकग्राउंड कलर हो जाना चाहिए, एक और कलर होता है डी डी डी, ऐसा ले लें। हम्म, एक मिनट, ये आएगा तो अच्छा दिखेगा क्या? नहीं, फिर मुझको ब्लैक करना पड़ेगा। ओके, अच्छा तो दिख रहा है। अब कलर को चेंज कर लेते हैं, रुको, कलर को इसके कर देता हूँ मैं ब्लैक, तो अच्छा दिखेगा ये। Black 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 black, okay. अब देखो ये गया ऊपर रखा, हाँ अब दिख रहा है थोड़ा सा, ठीक है, ठीक है, है ना। तो ये हमारा टॉप ओवर का काम ख़त्म हो गया। अब हम कर लेते हैं अपना एक्टिव वाला काम जो हमने बनाया हुआ था यहाँ पे, जो मैंने बोला था ना कि एक पहली वाली क्लास को एक्टिव रखना है, तो उस पर भी काम कर लेते हैं थोड़ा सा। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सिंपल, जो टॉप नर्व है हमारा उस पर जो ए है, अगर उस पर जो एक्टिव वाली उसकी एट्रीब्यूट है, एक minute, top nerve active A है ना, और ठीक है। आ, इस पर कौन सा कलर आप करोगे, इसका बैकग्राउंड कलर पहले अपन चेंज कर लेते हैं। बैकग्राउंड कलर इसका ग्रीन, पता नहीं ग्रीन मतलब अभी तो हमारे लिए वही ऑप्शन एक ठीक दिख रहा है, तो मैं ऐसे रखूँगा तो अभी तो आया नहीं क्योंकि मैंने एक्टिव की प्रॉपर्टी चूज़ नहीं करी थी, ठीक है। आ, मैंने क्या गलती करी, ओके मैंने ये दे दिया है ना, यहाँ पे डॉट आएगा, सॉरी तभी ये नहीं आया। हाँ यहाँ पे डॉट आ गया। अब मैं क्या करता हूँ कि जो इसका जो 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 कलर है, कलर को भी मैं वाइट कर देता हूँ। ओके हाँ अब सुंदर दिख रहा है, है ना, सुंदर सा दिख रहा है। अब अब मैं इसको देखो छोटा करता हूँ तो देखो अभी भी उस फॉर्मेट में नहीं आया जैसा हमको चाहिए, लेकिन आ गया, बहुत सुंदर सा आ तो गया ये, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, ये जो हमने लिया ना, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, ये वाला आइकन, ये वाला, इस पे देखो हमने क्लास डिफाइन करी थी ना आइकन, तो यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा, डॉट टॉप नर्व, तो इसका क्या डॉट आइकन, ठीक है। इस पे भी थोड़ा सा कर लेते हैं जब बाकी सब पे किए हैं तो। इसका जो डिस्प्ले है उसको पहले मैं नन कर देता हूँ और फिर यहाँ पे अपन कंडीशन देंगे, ठीक है। ये देखो मैंने हटा दिया। अब यहाँ पे अपन कंडीशन देंगे क्या कि जब वो बड़े में ओपन हो तो अलग हो और छोटे में ओपन हो तब ये हट जाना चाहिए। इस टाइप से अपन कंडीशन उसको देते हैं। तो सबसे पहले अपन इसको रिस्पॉन्सिव बनाते हैं। अभी ये रिस्पॉन्सिव नहीं है, तो रिस्पॉन्सिव बनाने के लिए क्या करना है, मैंने आपको बताया था ना, एट द रेट मीडिया, याद है आपको, पिछले हमने पिछले बार किया हुआ है हमने ये एट द रेट मीडिया। तो इस पर हम क्या करेंगे, जो स्क्रीन है हमारी S C R E E N sorry <clears throat> N screen, और जो मैक्सिमम विड्थ है, ठीक है, मैक्स, ओके, और W I D T H width, जब वो 600 ना एक स्टैंडर्ड साइज होता है, तो आप हमेशा यहाँ पे 600 लेना, तब तब की जो कंडीशन है वो हो जाए कि ये जो टॉप नर्व है हमारा, मतलब हमारा कौन सा, हमारा डी आई वी, ठीक है, हमारा जो डी आई वी है उसमें जो ए है, ठीक, मतलब कौन सा वाला ए, जो पहला वाला ए, मतलब क्योंकि अब दो हो गए, ठीक है, अब दो हो गए, तो जो हमारा पहला वाला नहीं है तो नॉट, आप ऐसे करना, ठीक है, नॉट अब यहाँ पे क्या करना पड़ेगा आपको, कोलन लगाना, उसके बाद लिखना फर्स्ट चाइल्ड। देखो यहाँ पे आ गया होगा एफ आई आर एस, ये देखो आया फर्स्ट चाइल्ड, फर्स्ट चाइल्ड, और उस पर कंडीशन देनी है, सॉरी ये वाला नहीं, ये वाला कंडीशन देनी है, डिस्प्ले हमको उसका नन चाहिए। क्लियर? देखो हट गया है ना, हमने कुछ चेंजेस किए हैं इसमें, तो देखो आपको दिख जाएगा उसका डिस्प्ले हट जाना चाहिए। अब मैं क्या करूँगा, फिर इसका कंडीशन हो गया चेंज। अब मैं नीचे इस पे आऊँगा, ओ sorry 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 sorry, और यहाँ पे, अम, यहाँ पे सॉरी नीचे आ जाता हूँ क्योंकि ये नीचे लाना पड़ेगा इसको, एक मिनट। अब यहाँ पे अरे यार डॉट टॉप नर्व, फिर इसका जो ए वाला जो आइकन है, मतलब जो हमने वो बार लिया था, ए डॉट कौन सा आइकन, ठीक है, उस पे हमको क्या चाहिए, हमने ये क्लोज कर दिया ना, हाँ हमने क्लोज कर दिया। अब उस पे हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए कि एक तो वो फ्लोट करे, किधर करे, राइट साइड पे, ठीक, वो जो हमारा आइकन था वो राइट साइड पे, और उसका डिस्प्ले प्रॉपर्टी को मैं ब्लॉक कर देता हूँ, ठीक है। तो ये देखो ये आ गया एक उसके जैसा। अब मैं इसको बड़ा करता हूँ, ये उधर चला गया है ना, ये एडिट है। अब ये मैं इसको छोटा कर देता हूँ, तो देखो ये एकदम सही मोबाइल मेनू जैसा अब काम करना शुरू कर दिया है, ठीक है। अब इसमें एक और कंडीशन देते हैं, अभी हमारा काम ख़त्म नहीं हुआ है। एट द रेट फिर से मैं मीडिया करता हूँ, ठीक है, उसमें स्क्रीन एंड, ठीक है, फिर से मैं ये देता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ मैक्स विड्थ, ठीक है, इज इक्वल टू 600 पिक्सल अगर होती है तो हमको क्या कंडीशन देनी है, हमको देना है कि जो हमारा टॉप नर्व है, सबसे पहले डॉट, देखो रिस्पॉन्सिव का आपके पास एक ऑप्शन आएगा, रिस्पॉन्सिव, ठीक है, उस कंडीशन पे उसकी जो पोजीशन है वो हो जानी चाहिए रिलेटिव, ठीक है, एक कंडीशन ख़त्म। अब जो टॉप नर्व है हमारा, कौन सा, रिस्पॉन्सिव वाला जो हमने अभी अभी डिज़ाइन किया, ठीक, उस पे जो आइकन है, मतलब जो उसका आइकन बनेगा जो बार, उस पे हम कंडीशन क्या दे रहे हैं, उसकी जो पोजीशन होनी चाहिए, ठीक, ये पोजीशन इसको कर दो एब्सोल्यूट, ठीक, और ये इसको क्लोज कर दिया। अब मैं क्या करता हूँ, राइट को ज़ीरो कर देते हैं, ठीक है, और ऊपर से टॉप जो है उसको भी अपन ज़ीरो कर देते हैं, ठीक है। और रुको मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसा दिख रहा है, लेकिन अभी आपको कुछ समझ में नहीं आएगा कि हम क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं पहले बना लेता हूँ, उसके बाद फिर आपको बताता हूँ कि हमने क्या क्या किया। खैर ये CSS का पार्ट है, थोड़ा सा हार्ड तो रहता ही है, है ना। तो अब हम फिर से एक कंडीशन ले लेते हैं। ये हमने यहाँ पे क्लोज कर दिया। अब मैं क्या करता हूँ, फिर से मैं टॉप नव ले लेता हूँ, और नहीं टॉप नव इस बार रिस्पॉन्सिव पे करता हूँ। रिस्पॉन्सिव पे जो मेरा ए बनेगा, मतलब जो मेरा लिंक आएगा, है ना, उस लिंक को पहले तो मैं उसका फ्लोट जो है वो नन कर देता हूँ, नहीं तो वो भागेगा यहाँ वहाँ, ठीक है। और उसका जो डिस्प्ले है वो ठीक है, उसको ब्लॉक रहने देंगे। और जो इसका टेक्स्ट अलाइन है उसको हम कर देंगे लेफ़्ट। टेक्स्ट अलाइन किधर है, लेफ़्ट। तो थोड़ा सा ये कंडीशन पे आ जाएगा, देखो, है ना। एक मिनट, बड़ा, ये हट गया ना, वहाँ से नहीं दिख रहा है, ओके, मतलब ये इसकी वर्किंग शुरू हो गई है। अब हमको यहाँ पे ना JavaScrip का यूज़ करना पड़ेगा यार, क्योंकि उसके बिना तो ये मुश्किल है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक style के बाद में एक स्क्रिप्ट बनाता हूँ, ठीक है। और इस स्क्रिप्ट में सबसे पहले तो सेम फंक्शन करता हूँ और अपना एक माई फंक्शन बनाता हूँ, हम्म, और उस पर ये कंडीशन दे देते हैं कि var x is equal to document get element, document sorry dot get element by ऊपर वाली आईडी हमने दी है ना, तो नीचे वाले, एक मिनट, किस पे देना है इसको, इस पे यहाँ से ये आया तो ये हो गया, हम्म, नहीं हमने दिया हुआ था ना, रुको रुको, नीचे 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 हमने दिया हुआ था, हमने दिया हुआ था my top nav, my top nav, ठीक है। हमको यहाँ पर से खेलना है, हम डी आई वी पे करेंगे ना, तो मैं यही खोज रहा था एक्चुअली, मैंने दिया था, मुझको ध्यान था, लेकिन नाम क्या था वो याद नहीं था। गेट एलिमेंट बाय आईडी, और इसको हम दे देंगे यहाँ पे माई टॉप नर्व, ठीक है। और इसको मैं कर देता हूँ क्लोज। देन यहाँ पे कंडीशंस देते हैं कि if आ, ये ले लेता हूँ इफ़ एक्स मतलब जो वेरिएबल है एक्स और उसका जो क्लास नेम है, ठीक है, अगर वो क्लास नेम जो है वो इक्वल टू इक्वल टू जो टॉप नर्व रहेगी हमारी ये वाली है ना, उसका जो क्लास है वो टॉप नर्व है, then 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 उस पर क्या कंडीशन रहेगी, तब करना है हमको आ, उसको हमको रिस्पॉन्सिव बनाना है। तो किसको बनाना है, तो एक्स डॉट क्लास नेम को, क्लास नेम को मैं आ, अच्छा एक्स नेम क्लास नेम में लिखता हूँ, उसके बाद फिर मैं इसको plus is equal to responsive कर देता हूँ, ठीक है। तो R E S P O N S I V E responsive, मैं उसमें लिख, मतलब वो मैसेज आ जाएगा लिख के, और ठीक है, नहीं तो नहीं तो नहीं तो एल्स, नहीं तो क्या होगा, वही जो टॉप नेव है वो दिख जाएगी, है ना। तो else else x dot class name is equal to top nav, ठीक है, जो मैंने क्लास यहाँ पे दी थी वो, ठीक है। ये हो गया मेरा फंक्शन। मैं JavaScrip पे इतना फोकस आप लोगों का इसलिए नहीं कर रहा ना, मैंने इस पे फोकस इसलिए किया CSS पे क्योंकि ये HTML का मेन पार्ट है। JavaScrip का क्या है, पूरा फंक्शन ही अलग हो जाता है, तो इसलिए मैंने बहुत फोकस नहीं किया। लेकिन आज की फंक्शनलिटी सिंपल सी है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको एक बार करके देखते हैं। ये देखो ये चालू हो गया ये काम, ठीक है। देखो अभी जैसे मैंने बड़ा ले लिया ना इसको डेस्कटॉप पे 600 पिक्सल्स के ऊपर, तो ये देखो ये यहाँ पे वो बार नहीं आया और मेनू जो है ये ओपन होके आ गया मेरे पास। अब मैं क्या करता हूँ, इसको छोटा कर लेता हूँ, इसको मैं ले आता हूँ मोबाइल साइज़ पे, ठीक है। तो ये देखो मोबाइल साइड पे होम मेरा है वो एक्टिव है, वो हमेशा एक्टिव रहेगा, लेकिन जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा ना, ये देखो बाकी चीज़ें भी आ गई। तो जो मैंने वो जो चाइल्ड पे लिया हुआ था ना, चाइल्ड वाला ऑप्शन जो था, याद है आपको, ये देखो कहाँ गया मीडिया, हम्म, ये देखो top nav a not first child, पहले वाले को छोड़ दो और बाकी चीज़ों को डिस्प्ले, उसको पहले वाले को हटा के बाकी चीज़ों को डिस्प्ले कर दो फोटो राइट पे, ठीक है। तो ये वही है, इसको क्लिक करूँगा ये हाइड हो जाएगा, फिर क्लिक करूँगा ये देखो सामने आ गया।
ठीक है, तो इस तरह से मोबाइल मेनू बनता है। तो ये मैंने आपको जो बना के दिखाया ना अभी, ये टॉप navigation bar हमारा रिस्पॉन्सिव बन गया है। तो अगर आपको नहीं समझ में आया होगा तो आप इस वीडियो को बार-बार देख लेना। और ये जो पार्ट है ना हमारा JavaScrip का, ये वाला, इसको हम कवर करेंगे, बाद में कवर करेंगे, ठीक है, क्योंकि मैं अभी कोई एरर नहीं चाहता हूँ जिसमें आप लोगों की कोई रुकावट आए। अभी क्या है, ये फाइल को ना मैं आपको डाउनलोड के लिए छोड़ दूंगा आपके पास में। आप नीचे, अ, डिस्क्रिप्शन में जब जाओगे ना, कमेंट, अ, इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो आपको ना वहाँ पे एक लिंक मिलेगी और उस लिंक से जाके आप पूरे के पूरे कोड जहाँ तक अभी तक पढ़ाया है ना मैंने, उस पूरे कोड आपको मिल जाएंगे। वहाँ पर ये कोड भी मिल जाएगा, इसको आप उठा के कॉपी पेस्ट कर लेना और इस पर रिसर्च करना, कभी कलर चेंज करना, CSS पे कुछ काम करना, कोई मॉडल चेंज करना, style चेंज करना, कुछ ना कुछ करना। एरर आएगा आएगा, और जो एरर आएगा उसको डिस्कस कर लेना कि क्या प्रॉब्लम आ रही है, फिर भी नहीं बनेगा फिर कॉपी पेस्ट करके रीसेट कर लेना, ठीक है। लेकिन कुछ ना कुछ रिसर्च जरूर करना, आपको नई नई चीज़ें जो है ना वो पता चलती जाएंगी कि कैसे कैसे ये चीज़ होती है, ठीक है। तो होप आपको समझ में आया होगा, ठीक है। अब चलते हैं अपन अपने दूसरे सेक्शन की तरफ, ओके।